So, hello my dear students, how are you? I hope all you are fine and doing well. तो आज से हम लोग अपने योध्या बैच में अकाउंट्स के one short revision series को चालू करने वाले हैं. इससे पहले हम लोग ने हमारे business studies को, हमारे Indian economic development को और हमारे micro economics के जितनी भी chapter थे, उनका chapter wise revision कर लिया है. चाहे concept की बात की जाया, या important MCQ की बात की जाया, तो जो भी चीजे थी, वो सारी चीजे हम लोग ने अब तक cover कर ली है. आज से इस particular वीडियो से आगे के जितनी भी वीडियो आएंगे, उसमें हम लोग accounts के जितनी भी chapters आपके इंटरेंस exam में important रहने वाले हैं, उन सभी chapters की concept को revise करेंगे, उन से related जितने MCQ बन सकते हैं, उसको solve करने के कोशिश करेंगे, और हम लोग कोशिश करेंगे कि आपके इंटरेंस exam में ज्यादा से ज्यादा जो question आ सकते हैं, उन question को solve करने के कोशिश करेंगे. तो आज इस वीडियो में जिस chapter का हम लोग revision करने वाले हैं, या फिर कहें जिस chapter का हम लोग समझने वाले हैं, वो है हमारा non-profit organization और हमारा cash flow statement, basically आज इस वीडियो में इन दो chapters के हम लोग revision करने वाले हैं, इन दो chapter के जो most important concept है, जहां से आपके question बन सकते हैं, इंटरेंस exam में, वो सारी चीज़े आज हम लोग इस particular वीडियो में समझने के कोशिश करेंगे, so let's begin, so first चीज आता है, जो first chapter जो हम लोग आइस वीडियो में रहने वाला है, वो है हमारा non-profit organization, and second जो chapter है, वो हमारा cash flow statement है, जासे कि मैंने आपको पहले बता रखा है, तो non-for-profit organization, actual जो ये word है, कि NPO, जिसको कई लोग NPO नाम से भी जानते है, not-for-profit organization, actual में इसका मतलब क्या होता है, ये not-for-profit organization, जो है, ये क्या होती है, organization तो है, organization से अब लोग समझ रहूंगे कि organization का मतलब क्या होता है, एक group of sंgathan कहा जा सकता है, इसको sंgathan, and not-for-profit organization क्या होता है, तो वो sंgathan जो बिनना किसी profit या जो काम करता है ना कि मुनाफ़ा कमाने के लिए बलकि लोगों को सेवाय प्रदान करने के लिए नहीं समझा आप लोग वो organization जो काम करता है उसका यह main motive नहीं रहता है कि वो profit कमाने के motive से कम नहीं करता है वो काम करता है इस motive से ताकि लोगों को सेवाय प्रदान कर सके और जो public है या जो आसपास के उसको लोग है उनको या तो public को सेवाय प्रदान कर सके या तो उसके जो members हैं उनको सेवाय प्रदान कर सके तो that's why इसको हम लोग क्या कहते है not for profit organization यानि कि वो समुझ जो profit कमाने के motive से काम नहीं करता है उसको हम लोग not for profit organization कहते हैं ठीक है वही चीज यहां पर definition लिखिए देखिए not for profit organization are those organizations which are set up not for earning profit यानि कि उनका थापना profit motive profit कमाने के motive से नहीं किया गया था बलकि किस motive से किया या था for rendering service to public और its member यानि कि public को या उसके members को services प्रॉइड करना तो जो संगठन ना कि कि किसी profit के motive से काम करता है रधर दीन वो गाम करता है किस motive से ताकि अपने लोगों को या जो public है उसमें involved है वह जो member involved है उसमें उनको सिवाय प्रदान करने के motive से काम करता ना कि profit कमाने के मोटे से तो उसको हम लोग कहते हैं क्या कहते हैं not for profit organization ठेक है अब इसके example कौन-कौन से हो सकते हैं school हो सकता है कुछ school बिना fees लिए भी बच्चों को पढ़ाते हैं यह भी आपका not for profit organization हो सकता है hospitals हैं कई सारे जो आपका इलाज करते हैं बिना किसी आपसे fees charge किये वह भी आपका not for profit organization हो सकता है literary societies हो सकती है यह सारी चीजें आपकी जो है libraries हो सकती है या फिर कई charitable test चलते हैं अनाथाल है चलता है और funny है जिसको हम लोग कहतें English में तो कई सारे ऐसे चीजें चलती हैं जिसका public में काम जिसका main काम यह नहीं रहता है कि वह आप आपसे profit कमाये यह आपने profit motive से काम करें उसका काम क्या रहता है कि यह public को अपनी सिवाय प्रदाम कर सके अपने लोगों को सिवाय प्रदाम कर सके rather than कि वह profit कमाई so these organizations do not prepare profit and loss account यानि कि जो not for profit organization है तो उसका motive profit कमाना है नहीं तो वो profit and loss account नहीं बनाती है क्या नहीं बनाती है जो organization जैसे हमारी कुछ company है मालिजी हमारी Tata Brila company है हमारी महंधरा Company है तो हम वहापे उस महंधरा company का क्या कम होगा वो profit motive से काम पर रही है तो कामकर ये profit कमाने के हिसाब से तो कौन सा account बनाती है Profit and loss account बनाती है क्यों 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 कि उसका profit होगा जा तो loss होगा लेकिन जो not for profit organization होते हैं यानि कि जो profit के motive से और फेन जो नहीं काम करती है वो कौन सा account बनाएंगी अपने वह भी तो कोई account बनाएंगी तो वह कौन सा account बनाती है receipt and payment account बनाती है receipt and payment account और income and expenditure account बनाती है बेसेकल लिए आपके NPO की financial statement को तीन account बनते हैं आपके not-for-profit organization में कौन-कौन से account बनते हैं उसको लोग देख लेते हैं not for profit account में mainly 3 account बनते हैं आपसे question पूछ सकता है कि not for profit account में कितने account बनते हैं तो 3 account बनते हैं कितने account बनते हैं 3 account बनते हैं कौन कौन से आपके receipt and payment account बनता है income and expenditure account बनता है और balance sheet बनता है तो financial statement किसी भी NPO के आपके financial statement किसे measure कर सकते हैं उसके receipt and payment account से उसके income and expenditure account से उसके balance sheet से आगे बढ़ते हैं सबका format देख लेते हैं और यह receipt and payment account क्या है income and expenditure account क्या है इसको अमनों समझने कोशिश करते हैं So receipt and payment account is a summary of transaction appearing in the cashbook showing receipt and payment during an accounting period under appropriate head of account Basically receipt and payment जितनी भी transaction होती है पैसा आता है तो आपका receipt होगा पैसा आपके organization से बाहर जा रहा है तो payment होता है वो सारी चीजी यह format में आप देख लिए जहां पर भी जो भी जिस साइड आता है आपको यहां पर दिखा देगा यह आपका debit side है receipt and payment का and यह आपका एक सेकेंड कि एक सेकेंड हाँ तो आप लोग format देख लिए आपको format से question पूछे का नहीं उतना है लेकिन आप लोग देख लिए कौन साइड किस साइड आती है यह आपके debit side है यह आपके credit side है जो किस जिस side आता है उसको आप लोग देख लिए जो आपका newspaper है magazine है by rent है by postage है by expenses है by advertisement expenses है by salaries है यह सब आपके credit side आ रहे हैं to entrance admission fees to grant general grant to general donation तो यह सारी चीज़े हैं जहां पर भी पैसा आ रहा है वह आपका credit होगा जहां से पैसा जा रहा है वह आपका debit होगा यह उसी का पूरा format है आपको मैं PDF provide कर दूंगा अगर आप रीड करना चाते हैं तो आप रीड कर सकते हैं यह basic format आपका receipt and payment account का आगे बरतें income and expenditure account में तो income and expenditure account का भी यह आपको format दिया इसको भी आप लोग देख सकते हैं PDF में आप प्रोवाइड कर दूंगा आप लोग देख लेजेगा उत्ता है important question नहीं बनता है बस आपसे NPO के लिए के basic question पुछेंगे जैसे NPO में कौन सी चीज़े किस तरफ transfer होंगी कौन सी debit में जाएगी कौन सी credit में जाएगी non-for-profit organization में कितने टाइप सी account बनते हैं non-for-profit organization का objective क्या होता है तो कुछ जो basic question है उससे आप लोग को पूछ सकता है subscription को लेकर आपसे एक डो question पूछ लेगा लेकि numerical में जाएगा आपसे basic जो numerical आपका जो वो बनता है equation बनता है उससे आपसे question पूछ सकता है तो सारी चीज़े आप लोग देख लेजेगा मैं आपको PDF गर दूँगा अब बात करते हैं हमारे दूसरे chapter cash flow statement की cash flow statement basically क्या होता है cash flow statement से आपका objective क्या है cash flow statement से पढ़ने से हमें मिलेगा क्या हम क्या समझते है इस chapter से तो basically cash flow statement क्या है cash flow statement एक statement है जो दिखाता है आपका आपके और आपके company में inflow and outflow of cash cash और cash equivalent तो आपके organization में cash और cash equivalent का inflow और outflow हो रहा है जितना भी accounting period में उसको आप लोग cash flow कहते हैं cash flow किसे हो रहा है आपके operating activity से हो किससे हो आपके operating activity से हो या investing activity से हो या आपके financing activity से हो तो आपके organization में या आपके company में जो भी inflow and outflow हो रहा है cash का और cash equivalent का with these three activity operating, investing and financing activity within accounting year is called cash flow statement यानि कि cash flow statement basically एक statement जहां पर हम सारी चीज़े measure करते हैं हमारे company में कितना cash flow, कितना cash inflow हुआ, कितना cash equivalent outflow हुआ है कितना inflow हुआ है, कौन सी activity से, आपके operating activity से, investing activity से और आपके financing activity से, objective क्या होता है cash flow statement क्या objective of cash flow statement is to determine the cash flow, cash inflow and outflow from operating, investing and financing activity यानि कि objective क्या होता है, cash flow statement हम लोग इसलिए बनाते हैं ताकि हमें पता चल सक्किए कि हमारे organization में कितना cash का inflow हुआ है हमारे outflow हो रहा है, कौन सी activity से, हमारे operating activity से, हमारे investing activity से और हमारे financing activity से, importance of cash flow क्या है, इसको read कर लेते हैं एक बार हम लोग, it will help in asserting cash flow from operating, investing and financing activity तो इन सारी इन तीनों activity से, जो भी cash flow हो रहा है, उसको हम लोग measure करने का काम करता है हमारे planning में काफी help करता है, planning management में काफी help करता है it help in maintenance of liquidity and determined solvency, हमारे cash की liquidity को determine करने में help करता है कौन हमारा cash flow statement, it help in efficient cash management, हमारे cash management का efficient use हो सके उसमें help करता है, हमारे comparison में help करता है, और भी कई सारे इसके objective हैं देखिए, importance आप लोग उसको read कर लिजे, so that's all in video, thank you so much आपके जो cash flow था और आपका जो cash flow statement और आपका जो not for profit organization था उसमें जितनी भी important आपके concept questions बन सकते थे, वो सारी चीज़े मैंने आपको कोशिश किये कि चोटे से video में समझा के कोशिश खतम किया जाए, आपको ये video, आपके जो pdf है आपको इसका link भी मैं दे दूँगा, इसका pdf का आपको whatsapp पे मिल जाएगा या तो मैं आपको google drive पे upload कर दूँगा, वहां से upload इस pdf के देख लिजेगा, आपको जो भी चीज़े जैसे आपके not for profit organization में आपका income and expenditure account था या receipt and payment account था तो उसमें जो आपके questions या format से लेके आपसे question बन सकता है कि कौनसी side आपको से पूछ दे का donation कि side आएगा, donation income and expenditure में आएगा, receipt and payment account में आएगा, तो ये सारी चीज़े आपको मैं provide कर दूँगा, आप लोग देख लिजेगा, so thank you so much